Hello everyone, welcome to updated world channel. आज हम डिस्कस करने वाले हैं एयर इंडिया के बारे में। एयर इंडिया ने एक रिकॉर्ड बना दिया है। क्या रिकॉर्ड बनाया है कि सबसे ज़्यादा एक बार में एयरक्राफ्ट खरीदने का रिकॉर्ड बना दिया है। बेसिकली एयर इंडिया पहले गवर्नमेंट के अंडर थी, लेकिन वो लॉस के अंदर चल रही थी, तो जब टाटा ने इसको खरीद लिया था, क्योंकि जब गवर्नमेंट के पास थी उससे पहले भी टाटा के पास थी, तो और टाटा के पास हालाँकि इसके अलावा कुछ और भी हैं, जैसे विस्तारा एयरलाइंस है, एयर इंडिया है, वो कम उसके अंदर तो इसका stake near about 51%, but Air India completely इनकी है। तो इन्होंने अब एयरक्राफ्ट खरीदने हैं। In single largest order Tata Air India to buy 500 new aircraft worth 100 billion dollar. 100 billion dollar के अंदर 500 नए एयरक्राफ्ट खरीदेगी एयर इंडिया, जो कि रिकॉर्ड पहले कभी किसी ने नहीं बनाया। किसी कंपनी ने, किसी भी जो एयरलाइन है, उन्होंने इतने एयरक्राफ्ट कभी भी नहीं खरीदे। Air India Boeing deal, PM Modi talks to US president Joe Biden, hails deepening tie. तो इंडिया के अंदर जो एयर इंडिया है वो 500 के आसपास जो है वो प्लेन खरीदने वाली है, जिसके अंदर से लगभग 200 से 220 प्लेन वो बोइंग कंपनी से खरीदेगी। और जो बोइंग कंपनी है वो बिलोंग करती है यूएसए से, यूएसए के अंदर, सो यूएसए के अंदर से खरीदेगी। और इसके रिगार्डिंग यूएसए ने, व्हाइट हाउस ने एक स्टेटमेंट को भी इशू किया है, जो प्रेसिडेंट जो बाइडन की उनके व्हाइट हाउस की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर है। और इन्होंने बताया कि इससे अमेरिका के अंदर 24 स्टेट के अंदर तो जॉब होंगी और 1 मिलियन जॉब्स होंगी, यानी 10 लाख नौकरियाँ जो है अमेरिका के अंदर बढ़ेगी। और जो देखो यूएसए के अंदर लगभग 50 स्टेट है और उनमें से 44 स्टेट के अंदर जो है वो जॉब्स मिलेंगी। और 4 ईयर डोगरी डिग्री भी नहीं चाहिएगी, क्योंकि इन कंपनीज के अंदर अब इतनी रिक्वायरमेंट होगी नए कैंडिडेट्स की कोई स्पेसिफिक वर्क के लिए अलग, क्योंकि एक काफ़ी बड़ा ऑर्डर है कंपनी, हालाँकि 3-4 साल इन कंपनी को लग जाएँगे मैन्युफैक्चर करके डिलीवर करने में। और 200 के आसपास जो है बोइंग कंपनी से एयर इंडिया जो अपने प्लेन खरीदेगी। और इसके रिगार्डिंग एयर इंडिया ने ट्वीट भी किया, Air India to purchase 250 planes from Airbus. अब एयरबस जो है वो एक यूरोप की कंपनी है, मतलब उसके अंदर फ्रांस, जर्मनी और यूके काफ़ी ज़्यादा कंट्रीज़ के स्टेक हैं, तो वो यूरोप की कंपनी है एयरबस। और हम 250 प्लेन्स जो है यूरोप से खरीदेंगे, जिसके मतलब अगर फ्रांस अब यूके ज़्यादा क्यों आ रहा है, क्योंकि इनका ज़्यादा मेजर शेयर उनके अंदर, मेजर पार्ट इनका है। और फ्रांस मैक्रोन से France committed to work with India beyond aircraft, so Airbus से 250 के आसपास प्लेन खरीदे जाएँगे। वहीं पर जो बाइडन के बाद और इमैनुअल मैक्रोन के बाद ऋषि सुनक भी ट्वीट करते हैं और बोलते हैं कि उनके कंट्री के अंदर देखो अभी फ़िलहाल यूके के अंदर इकोनॉमिक सिचुएशन अच्छी नहीं है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेशन हो रखी है, तो उनको भी अच्छा लगता है कि हाँ उनके वहाँ भी कोई नौकरी क्रिएट होगी और इन्वेस्टमेंट जाएगा उनकी कंट्री के अंदर। और रोल्स रॉयस देखो वो खाली कार नहीं बनाती, वो है प्लेन के इंजन भी बनाती है। तो लगभग 60 टू 70 प्लेन्स के जो इंजन है वो रोल्स रॉयस कंपनी बनाने वाली है, जो कि यूके को मिला है। और टाटा का ये ये प्लेन जो है 500 के आसपास खरीदने के बाद टाटा एविएशन सेंटर में एयर इंडिया के साथ थर्ड या फोर्थ नंबर पे आ जाएगा। देखो एविएशन सेंटर में क्या होता है, जिस कंपनी के पास ज़्यादा प्लेन होते हैं वर्ल्ड ट्रैवलिंग के लिए भी और कंट्री की कमर्शियल ट्रैवलिंग के लिए भी, इन दोनों को इंक्लूड करके। हालाँकि अब इंडिगो एयर इंडिया से काफ़ी आगे है और 51 कुछ पॉइंट है उनके कि वो वर्ल्ड में near about thirteen to twelve position पे है। तो एयर इंडिया अब काफ़ी आगे आ जाएगी। और इस के मतलब अब क्या हो गया कि पहले जो बोइंग या किसी और कंपनी ने जितने भी खरीदे थे वो इससे कम है, 470 के आसपास ही एयरक्राफ्ट एक बारी में खरीदे गए। तो टाटा ने इतने एयरक्राफ्ट खरीद के लाखों तो जो नौकरियां हैं उनको बनाया है। और इससे देखो अब जॉब इंडिया के अंदर क्रिएट नहीं, बट इंडिया के अंदर क्या होगा, एविएशन सेक्टर ग्रो होगा, जिसके कारण स्टार्टअप्स बढ़ेंगे और लॉजिस्टिक्स अच्छा होगा और आम आदमी जो है, आम नागरिक जो स्कीम के अब, अब कितने हैं, 147 के आसपास प्लेन है टाटा के पास, तो काफ़ी कम है और काफ़ी पुराने भी हैं। और हमने एयरपोर्ट का भी पता चला कि 74 से अब 147 हो गए और 2024 तक 190 के आसपास करने के लिए बोल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इंडिया के डेवलपमेंट में काफ़ी अच्छा फैक्टर है और कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी के लिए काफ़ी अच्छा बूस्ट मिलेगा। So this is the end of the video, thank you very much.